अनिमेश की आज नौकरी चली गई। वो ऑफ़िस से निकलकर रास्ते पर आया और फुटपाथ पर बैठ गया।
बहुत मुश्किल से नौकरी मिली थी, अब वो भी चली गई। नई नई शादी हुई है मेरी, अब कैसे क्या होगा?
तभी अनिमेश की पत्नी सीमा ने कॉल किया। सुनिए, हम गाड़ी कब ले रहे हैं?
गाड़ी? अभी तुम्हें गाड़ी क्यों चाहिए?
मेरी सहेली ने नई गाड़ी खरीदी है, बहुत सुंदर है, मुझे भी एक गाड़ी चाहिए।
सीमा, हमारे पास उतने पैसे नहीं है, मैं कहाँ से गाड़ी खरीदूं?
मुझे कुछ नहीं पता, मुझे नई गाड़ी चाहिए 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 चाहिए। सीमा ने फ़ोन काट दिया। अनिमेश और सीमा की शादी को सिर्फ़ कुछ ही महीने हुए थे। सीमा बहुत जिद्दी थी, उसे हमेशा से बहुत कुछ चाहिए था। अनिमेश को सीमा से शादी ही नहीं करनी थी, लेकिन अनिमेश की माँ बिमला ने कहा था, बेटा, ये लड़की शादी के लिए मान गई है, शादी कर ले।
लेकिन माँ, मेरी तनख्वाह ज़्यादा नहीं है।
तो क्या हुआ? बीवी को सिर्फ़ दो वक्त का खाना ही तो खिलाना है। शादी कर ले बेटा, नहीं तो और लड़की नहीं मिलेगी। अनिमेश ने अपनी माँ की बात सुन ली और सीमा से शादी कर ली। शादी के दो दिन बाद सीमा ने अनिमेश से कहा, आपने तो मुझे सुहागरात में कोई गिफ्ट नहीं दिया। मेरी सहेली को उसके पति ने सोने का हार दिया था।
वो सीमा, शादी में इतना खर्चा हो गया था, इसीलिए कुछ नहीं दे पाया। तुम चिंता मत करो, अगले महीने मैं तुम्हें गिफ्ट ज़रूर दूँगा।
मुझे एक सोने का हार ही चाहिए।
वो तो बहुत महँगा है, सस्ता कुछ देने से नहीं चलेगा।
सस्ता? क्या मैं तुमको सस्ती लगती हूँ? यार, ये मैंने किस लड़के से शादी कर ली? पता है कहाँ कहाँ से रिश्ते आ रहे थे मेरे लिए।
अच्छा ठीक है, मैं पूरी कोशिश करूँगा, तुम शांत हो जाओ।
अगले महीने अनिमेश अपनी पूरी सैलरी से सीमा के लिए एक सोने की अंगूठी खरीद कर लाया, लेकिन उससे भी सीमा खुश नहीं हुई। सीमा को बहुत कुछ चाहिए था। उसकी सहेलियाँ हर महीने कुछ न कुछ खरीदती रहती थी और वो देखकर सीमा भी अनिमेश के सामने जिद पकड़कर बैठ जाती थी। सीमा की जरूरतें पूरी करने के लिए अनिमेश ने बैंक से लोन भी ले लिया और आज उसकी नौकरी चली गई और उधर सीमा गाड़ी खरीदने की जिद पकड़कर बैठ गई। अनिमेश घर लौटा तो सीमा के साथ उसका झगड़ा शुरू हो गया। तुम गाड़ी नहीं खरीदोगे तो मैं तुम्हें छोड़कर मायके चली जाऊँगी।
सीमा, समझने की कोशिश करो, मेरी नौकरी चली गई है, अभी मेरे पास घर चलाने के पैसे नहीं है।
तो मैं क्या करूँ? मुझसे शादी क्यों की थी? घर चलाने का दम नहीं है, लेकिन शादी ज़रूर करनी है। वहाँ सीमा के साथ बिमला आई और सीमा को समझाने की कोशिश करने लगी। बहू, जिद करना अच्छी बात नहीं है। मेरा बेटा कोशिश तो कर रहा है। आप बीच में मत बोलिए, मैं कुछ नहीं सुनना चाहती। मुझे गाड़ी चाहिए। मुझे भी सहेलियों को दिखाना है कि मेरे पास गाड़ी है। सीमा ने खाना नहीं बनाया। रात को सीमा की सहेली ने उसे वीडियो कॉल किया। सीमा, ये देख, हमने भी नई गाड़ी ले ली। तू कब ले रही है? <laughs> अब मैं भी इसी महीने गाड़ी ले लूँगी। <laughs> इतनी महँगी गाड़ी लूँगी ना, तू देखती रह जाएगी हाँ। अनिमेश छुपकर ये देखता रहा और मन ही मन सोचता रहा।
मैंने माँ से कहा था कि मुझे शादी नहीं करनी, लेकिन माँ ने ज़बरदस्ती मेरी शादी करवा दी, अब मुझे ही भुगतना पड़ रहा है। क्या करूँ, अब गाड़ी कहाँ से लाऊं?
अगले दिन अनिमेश नई नौकरी ढूँढने के लिए निकल गया। उसने दो तीन कंपनी में इंटरव्यू दिया, लेकिन कहीं भी उसे नौकरी नहीं मिली।
देखो, अभी मार्केट में नौकरी की हालत बहुत खराब है, और ऊपर से तुम ज़्यादा अनुभवी भी नहीं हो, तुम्हें कैसे नौकरी पर रख लूँ? लेकिन तुम्हें ये नौकरी चाहिए क्यों? मेरी पिछली नौकरी भी चली गई है, इसीलिए अच्छा अच्छा समझ गया, लेकिन मेरे यहाँ ऑफ़िस में कोई नौकरी नहीं है। सर मुझे एक नौकरी दे दीजिए, मैं कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ। तुम्हें गाड़ी चलाना आता है? हाँ सर। मुझे एक ड्राइवर चाहिए, मैं तुम्हें ड्राइवर का काम दे सकता हूँ और रात को तुम गाड़ी अपने घर ले जा सकते हो। मैं राज़ी हूँ सर। ठीक है, तुम्हारी नौकरी पक्की, लेकिन सुबह सुबह गाड़ी लेकर आनी पड़ेगी। मुझे घर से ऑफ़िस और ऑफ़िस से घर छोड़ना पड़ेगा।
अनिमेश राज़ी हो गया। उसके दिमाग में एक आइडिया आया। रात को अपने बॉस को घर छोड़ने के बाद गाड़ी लेकर वो अपने घर चला गया। गाड़ी देखकर सीमा खुशी के मारे नाचने लगी। अरे वाह, कितनी बड़ी गाड़ी है, कितनी सुंदर है।
हाँ सीमा, तुम कब से गाड़ी खरीदना चाहती थी ना, इसीलिए आज गाड़ी खरीदी लाया।
<laughs> हमारी पहली गाड़ी <laughs> बहुत सुंदर है। बेटा, तुझे नई नौकरी मिल गई है क्या?
हाँ माँ, इसीलिए तो गाड़ी खरीद ली। चलिए आप दोनों गाड़ी में बैठ जाइए।
माँ और बीवी को गाड़ी में बिठाकर अनिमेश शहर के रास्तों में घूमने लगा। उसने अपनी माँ और बीवी से झूठ कहा। सीमा अपनी सहेलियों को वीडियो कॉल में गाड़ी दिखाने लगी। ये देख कितनी बड़ी गाड़ी है, कितनी सुंदर है और बहुत महँगी भी है। सीमा को खुश देखकर अनिमेश भी बहुत खुश हुआ, लेकिन अनिमेश को नहीं पता था कि उसका ये झूठ एक ना एक दिन पकड़ा जाएगा। कुछ महीनों तक घर में शांति बरकरार रही। सीमा को उसकी सहेली ने कॉल किया। सीमा, आज हम शॉपिंग करने जा रहे हैं, तू भी चल हमारे साथ। ठीक है, मैं गाड़ी लेकर आती हूँ। सीमा गाड़ी लेकर चली गई। उधर अनिमेश का बॉस ऑफ़िस जाने के लिए तैयार होकर बैठा रहा।
अरे अभी तक तो अनिमेश को गाड़ी लेकर आ जाना चाहिए था, वो आया क्यों नहीं?
बॉस ने अनिमेश को कॉल किया। अनिमेश नींद से उठा और देखा गाड़ी गायब है।
माँ गाड़ी कहाँ गई?
वो तो बहू लेकर चली गई है बेटा, तू आज बस से ऑफ़िस चला जा।
अरे यार, अब इन्हें कैसे बताऊँ कि ये गाड़ी ही मेरा ऑफ़िस है।
बॉस ने अनिमेश को बहुत डांटा और कहा,
तुम्हारी वजह से आज मैं ऑफ़िस नहीं जा पाया। मैं तुम्हें नौकरी से निकाल रहा हूँ। आज शाम को गाड़ी लेकर आना और रख के जाना।
दोपहर को सीमा गाड़ी लेकर लौट आई और तभी बैंक से कुछ लोग आ गए।
अनिमेश कौन है यहाँ? मैं हूँ, क्या बात है? बैंक का लोन नहीं चुकाया तुमने, ये तुम्हारी गाड़ी है ना, हम इसे लेकर जा रहे हैं।
ये बोलकर वो आदमी गाड़ी लेकर चला गया।
अब क्या होगा, सब कुछ बर्बाद हो गया, गाड़ी भी चली गई, नौकरी भी चली गई।
नौकरी चली गई, लेकिन क्यों? तुम आज बस से ऑफ़िस क्यों नहीं गए?
अरे वो गाड़ी ही मेरा ऑफ़िस है, मैं मैं ड्राइवर का काम करता हूँ।
अनिमेश ने अब सब कुछ सच सच बता दिया।
अब मुझे पुलिस उठा कर ले जाएगी, अब मुझे जेल में सड़ना पड़ेगा। सब कुछ तुम्हारी वजह से सीमा, तुम्हारे लालच की वजह से आज मेरा सब कुछ बर्बाद हो गया।
पुलिस का नाम सुनकर सीमा डर गई। माफ़ कर दीजिए मुझे, वो सहेलियों के चक्कर में मैंने आपको बहुत परेशान किया। बहू, तुम इस घर की बहू हो। बहुओं का काम होता है घर को सुरक्षित रखना, लेकिन तुम्हारी वजह से आज सब कुछ बिखर गया। सीमा को अपनी गलती समझ में आ गई। उसने सारे जेवर बेच डाले और उससे बैंक का लोन मिटाकर गाड़ी छुड़ा लाई। अनिमेश बॉस के घर गाड़ी लौटाने गया। सीमा भी उसके साथ गई और बॉस से माफ़ी मांग ली। सीमा को रोते हुए देखकर बॉस ने अनिमेश को नौकरी से नहीं निकाला। बॉस ने कहा,
बहू, जिद और लालच करने से बुरा ही होता है। मन लगाकर काम करो, एक ना एक दिन तुम्हारे घर में नई गाड़ी ज़रूर आएगी।
अनिमेश के साथ साथ सीमा भी नौकरी करने लगी। घर में सुख शांति छा गई और कुछ सालों में उन्होंने अपने दम पर पहली गाड़ी खरीद ली और सभी एक साथ खुशी खुशी रहने लगे।
छोटू, चल बेटा, जरा जल्दी कर। वो पाँच नंबर वाले टेबल पर कस्टमर बहुत देर से खाने का इंतज़ार कर रहा है और बाहर भी लाइन बढ़ती जा रही है। इतना लेट करेंगे तो सब बगल वाले होटल में चले जाएँगे। बस मालिक, पाँच नंबर वाले का ऑर्डर तैयार है और यहाँ कुछ टेबल भी बस खाली होने वाली हैं तो बाहर वाले कस्टमर्स अब अंदर आ सकते हैं।
ये है सत्यभान और इसका होटल, अतिथि देवो भवा। जैसा इस होटल का नाम था, ठीक वैसा ही यहाँ का काम था। होटल के अंदर आने से पहले हर कस्टमर का तिलक किया जाता था और फिर बड़े ही सम्मान के साथ उसे बिठाकर खाना परोसा जाता था। इस अनोखे तरीके की वजह से ही सत्यभान का ये होटल बहुत मशहूर था। और बड़ी दूर दूर से लोग यहाँ खाना खाने आते थे। होटल के खाने का बढ़िया स्वाद और यहाँ की साफ़ सफ़ाई भी एक बड़ी वजह थी कि आसपास के कई होटलों और ढाबों को छोड़कर कस्टमर सत्यभान के पास ही आते थे।
सर, मेरा नाम रमन है, मैं पब्लिक टाइम्स अखबार से आया हूँ, मुझे आपका इंटरव्यू करना है। अच्छा आ, हाँ हाँ क्यों नहीं, आइए आइए। रुकिए, पहले मैं आपका तिलक करूँगा हाँ। अब ठीक है, अब आप यहाँ आराम से बैठिए। छोटू, जल्दी से साहब के लिए गर्मा गर्म कचौड़ियाँ और बढ़िया चाय तो लेकर आ। हाँ तो सत्यभान जी, सबसे पहले मैं आपका पूरा होटल और यहाँ की किचन देखना चाहूँगा। वैसे सुना तो मैंने ये है कि आप किसी को भी अपनी रसोई में लेकर नहीं जाते, लेकिन मुझे तो आपके वहाँ लेकर जाना ही होगा, वरना ये इंटरव्यू अधूरा रह जाएगा। अरे बस, वो बात ऐसी है कि आप तो जानते ही हैं, होटल के बिज़नेस में सारा खेल खाने में इस्तेमाल होने वाले मसालों और रेसिपी का ही है, और यहाँ मैंने और मेरे साथियों ने बड़ी मेहनत से ये सब तैयार किया है। अच्छा लेकिन आपके यहाँ जो लोग काम करते हैं मतलब आपके साथी, अगर उनमें से किसी ने धोखा दिया तो? नहीं नहीं, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। यहाँ जितने भी लोग मेरे लिए काम करते हैं, वो सब के सब मेरे गाँव से ही हैं, यानी सब मेरा परिवार है। आज तक का रिकॉर्ड है, मुझे मेरा कोई साथी छोड़कर नहीं गया। ये तो वाकई बहुत बड़ी बात है, लेकिन अब तो आप इतने मशहूर हो गए आपका होटल एक ब्रांड बन चुका है तो लोग आपकी रसोई को अंदर से देखना चाहते हैं। आप चिंता मत कीजिए, मैं आपके मसालों और रेसिपीज़ का राज नहीं खोलूँगा, लेकिन रसोई के अंदर की कुछ फ़ोटोज़ तो चाहिए होंगी आपके इंटरव्यू के साथ छापने के लिए।
सत्यभान उस पत्रकार को समझाने की कोशिश करता है, लेकिन वो खुद ही उस पत्रकार की बातों में फंस जाता है। अखबार में अपना इंटरव्यू और फ़ोटो छपने की बात से वो बहुत खुश था और इसी खुशी में वो बह गया और उस पत्रकार को उसने अपने होटल का एक एक कोना बहुत अच्छे से दिखाया। साथ ही अपनी रसोई में ले जाकर अपने सारे तौर तरीकों और रेसिपीज का भी अनजाने में खुलासा करता गया। वो पत्रकार होटल की लगभग हर चीज़ की तस्वीर ले रहा था। इंटरव्यू के दौरान उसने सत्यभान से कई सवाल पूछे, जिनके जवाबों में सत्यभान के सारे सीक्रेट खुलते जा रहे थे।
अच्छा सत्यभान जी, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर। इंटरव्यू के लिए शुक्रिया, अब मैं चलता हूँ।
जी जी जी, आपका बहुत शुक्रिया। अब वैसे ये सब कब छपेगा अखबार में? बस यही एक दो दिन में मैं आपको फ़ोन पर इन्फॉर्म करूँगा।
इतना कहकर वो पत्रकार सत्यभान के होटल से बाहर निकलता है और कुछ दूर पहुँचते ही मुस्कुराते हुए अपने गले में पहना हुआ I card उतारकर एक कूड़े के ढेर में फेंक देता है।
बड़ा अक्लमंद समझता था खुद को, एक नंबर का बेवकूफ़ निकला ये तो।
असल में ये आदमी कोई पत्रकार था ही नहीं, पास ही मौजूद एक दूसरे होटल के मालिक का रिश्तेदार था जो पत्रकार बनकर सत्यभान के सारे सीक्रेट जानने के लिए उसके पास गया था। ये आदमी अपने मकसद में पूरी तरह से कामयाब हो चुका था। इधर सत्यभान रोज सुबह के अखबार में अपने इंटरव्यू के छपने का इंतजार कर रहा था।
जा छोटू, देख तो अखबार आ गया होगा। अब तो पूरे चार दिन हो लिए, आज तो पक्का अपनी फ़ोटो छपी होगी।
छोटू फौरन उस दिन का अखबार लेकर आता है, लेकिन बीते दिनों की तरह उसमें भी सत्यभान और उसके होटल का जिक्र तक नहीं था। ये देखकर सत्यभान उदास हो जाता है। ऐसा कई दिनों तक होता रहा। फिर सत्यभान ने उम्मीद ही छोड़ दी और ये सब कुछ भुला दिया। फिर एक दिन अचानक सत्यभान के होटल में रेड पड़ जाती है। फ़ूड इंस्पेक्टर अपने कुछ आदमियों के साथ सत्यभान के होटल पहुँचते हैं और वहाँ मौजूद हर चीज की जांच करने लगते हैं।
देखिए, हमें आपके होटल के खिलाफ शिकायत मिली है कि आप खाने में नकली सामान का इस्तेमाल करते हैं। ये कैसी बातें कर रहे हैं आप? सालों से मैं इस होटल को चला रहा हूँ, वो भी पूरी ईमानदारी से। अगर ऐसा है तो हमें यहाँ की तलाशी लेने दीजिए। चलिए हटिए यहाँ से।
पूरी टीम होटल का कोना कोना छानने लगती है। तभी उन्हें किचन के पास एक छोटा सा दरवाजा दिखता है। फ़ूड इंस्पेक्टर खुद इस दरवाजे को खोलकर अंदर जाते हैं तो उन्हें काफी मात्रा में नकली घी, तेल, नकली मसाले जैसी कई चीजें मिलती हैं।
तो ये है तुम्हारी ईमानदारी का सबूत हाँ? शर्म आनी चाहिए तुम्हें।
सत्यभान को कुछ समझ ही नहीं आ रहा था कि आखिर उसके साथ हुआ क्या। खाद्य विभाग की टीम सत्यभान के होटल को सील कर देती है। साथ ही सत्यभान को जेल भेज दिया जाता है। एक ही पल में सत्यभान का सब कुछ बर्बाद हो गया था। उसका परिवार सड़क पर आ गया था। सत्यभान खुद को बेगुनाह साबित नहीं कर सका और उसका सब कुछ जुर्माने की रकम अदा करने में चला जाता है। उसके गांव के लोग जो उसके लिए काम किया करते थे, वो भी उसका साथ छोड़कर गांव वापस चले जाते हैं, सिवाय छोटू के।
चलो, तुम्हारी जमानत हो गई है।
जमानत की बात सुनकर सत्यभान चौंक जाता है। वो बाहर आकर देखता है तो एक वकील के साथ खड़ा छोटू उसका इंतजार कर रहा था।
छोटू, तूने ये सब कैसे किया बेटा? तेरे पास इतने पैसे कहाँ से आए? मैं तो बिन माँ बाप का एक लावारिस था मालिक। आपने मुझे सहारा दिया था तो मैं आपको इस हाल में अकेला कैसे छोड़ देता? आपको याद है, मैं हर महीने की तनख्वाह से कुछ पैसे जोड़ता था अपनी आगे की पढ़ाई के लिए, बस वही आज काम आ गए।
छोटू की बात सुनकर सत्यभान की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो छोटू को गले लगा लेता है। लेकिन अभी भी सब कुछ ठीक नहीं हुआ था। शहर भर में सत्यभान का नाम खराब हो चुका था, इसलिए सत्यभान अपने परिवार और छोटू के साथ शहर छोड़कर अपने गांव चला जाता है। वहाँ बांस के बड़े बड़े जंगल थे जिनके बीचों बीच एक छोटी सी झोपड़ी बनाकर सत्यभान और उसका परिवार रहने लगता है। सत्यभान के पास गुजर बसर के लायक भी पैसे नहीं थे, इसलिए उसे कुछ तो करना ही था। तभी एक दिन उसने गांव के एक बच्चे को एक आधे कटे बांस में कुछ खाते हुए देखा। सत्यभान उस बच्चे के पास गया और उससे बोला,
बेटा, ये क्या खा रहे हो? ये हरे बाँस का अचार है और ये रोटी है। ये बर्तन? ये भी बाँस से बना है। वो यहाँ गाँव में बाँस ही सबसे ज़्यादा उगता है ना तो हम लोग इसी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं।
उस बच्चे की बात सुनकर जैसे सत्यभान के दिमाग के घोड़े दौड़ने लगे। उसने फ़ौरन छोटू को अपने पास बुलाया और उसे कुछ समझाने लगा। फिर अगले दिन तड़के सुबह ही वो छोटू के साथ बाँस के जंगल में गया और ढेर सारी बाँस की लकड़ियाँ काट कर ले आया। सत्यभान और छोटू दिन रात लगे रहे और देखते ही देखते उन दोनों ने सिर्फ़ बाँस की मदद से पूरा का पूरा होटल बनाकर तैयार कर लिया, जहाँ दीवारें भी बाँस की थीं और सारे बर्तन भी। अब सवाल ये था कि इस होटल में पकेगा क्या?
मालिक, आप चिंता मत कीजिए, हमें जाकर सब लोगों से बात करनी चाहिए, जो शहर में अपने साथ काम करते थे। मुझे विश्वास है कि वो सब हमारा साथ ज़रूर देंगे।
छोटू की बात मानकर सत्यभान अपने गाँव के लोगों से बात करता है। धीरे धीरे गाँव के कई लोग उसकी मदद के लिए आगे आते हैं। कई लोग उसे मुफ़्त में राशन देते हैं, जिसके साथ हरे बाँस का इस्तेमाल करके सत्यभान और छोटू होटल के लिए खाना बनाते हैं और इस तरह एक बार फिर सत्यभान का होटल चल पड़ता है। लेकिन हालात अब पहले से बहुत अलग थे। कई दिनों तक सत्यभान के होटल में एक भी ग्राहक नहीं आता। फिर एक दिन शहर से कुछ दोस्तों का एक ग्रुप वहाँ आता है और सत्यभान के अनोखे होटल को देखकर चौंक जाता है। कुछ नया आजमाने के इरादे से वो सभी सत्यभान के होटल के अंदर आ जाते हैं। सत्यभान उन सब की बहुत ही अच्छे से खातिरदारी करता है और फिर
हम्म भाई वाह, मज़ा आ गया। ये तो बिल्कुल ही नया एक्सपीरियंस था। शहर से इतनी दूर, इतनी अच्छी सर्विस और उससे भी बढ़िया खाना। हम्म सच में बहुत अच्छा लगा यहाँ आकर। और सबसे बड़ी बात, मुझे तो पता ही नहीं था कि बाँस को भी खा सकते हैं, वो भी इतने अलग अलग रेसिपीज में। हम्म।
सत्यभान के खाने और अलग किस्म के होटल की तारीफ़ वो सभी दोस्त अपने दूसरे दोस्तों से जाकर करते हैं, जिसके चलते और भी लोग खास तौर पर सत्यभान के होटल में खाना खाने वहाँ पर आते हैं। सत्यभान की सर्विस और खाना बहुत जल्दी अपना पहचान बना रहा था। लोग शहर के हाई फाई होटल छोड़कर सत्यभान के पास गाँव में आ रहे थे। धीरे धीरे सत्यभान की गाड़ी पटरी पर आने लगती है और उसके पुराने साथी जो गाँव में ही थे, वो भी उसके पास काम पर लौट आते हैं।
मालिक, भगवान की दया से अब सब ठीक हो रहा है, लेकिन अब तक ये समझ नहीं आया कि आखिर वो सब नकली सामान उस दिन अपने होटल में आया कहाँ से। ये पहेली तो सच में सुलझानी ही होगी छोटू, मुझे लगता है मुझे कुछ करना चाहिए।
सत्यभान के पास अब इतने पैसे जमा हो चुके थे कि वो अपने खिलाफ रची गई साजिश की जाँच करवा सकता था। वो अपने केस को रीओपन करवाता है और एक प्राइवेट डिटेक्टिव की मदद से सारा सच बाहर निकलवाता है। असल में रमन जो सत्यभान के पास पत्रकार बनकर आया था, ये सब उसके और उसके रिश्तेदार की साठगांठ थी, जो सत्यभान के पुराने होटल के पास ही अपना होटल चलाता था। साथ ही सत्यभान की तरक्की से जलता भी था। रमन के द्वारा जुटाई गई जानकारी की मदद से ही वो सारा नकली सामान रातों रात चुपके से सत्यभान के होटल के अंदर पहुँचाया गया था। प्राइवेट डिटेक्टिव ने सारे ज़रूरी सबूत जुटा लिए थे, जिनकी मदद से दूध का दूध और पानी का पानी हो गया।
दोषियों को सजा मिली और सत्यभान को उसकी खोई हुई इज्जत। शहर में मौजूद सत्यभान की सारी संपत्ति उसे वापस मिल जाती है, जहां सत्यभान फिर से अपना होटल शुरू करता है, लेकिन बिल्कुल नई थीम, नए तौर तरीकों और नई रेसिपीज के साथ।
Best Buddies.
Best Buddies. Hello friends,
Hello friends. Thanks for watching this video.
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट्स करें इस वीडियो पर और हाँ, शेयर करना भी ना भूलें।
और भी मजेदार वीडियो देखने के लिए नीचे दिए गए बेल आइकॉन को दबाएं।
देखते रहिए बेस्ट बडीज।
देखते रहिए बेस्ट बडी। <laughs>